नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का Rpsc exams YouTube channel पर। साथियों, आज के इस वीडियो में अपन घूर्णन गति तथा वृत्तीय गति को देखेंगे, साथ ही सजीव और निर्जीव वाले टॉपिक को भी पूरा करेंगे। घूर्णन गति अपने टॉपिक सिलेबस में, साइंस के सिलेबस में नया टॉपिक ऐड किया गया है, लेकिन अपन साथियों वृत्तीय गति को इसलिए करेंगे क्योंकि दोनों में कन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा होता है और बड़े ही आसानी से आप इनको कर सकते हो, पहचान सकते हो। एग्जाम्पल के साथ इनको देखेंगे, बिल्कुल रीट के लेवल के हिसाब से देखेंगे और सजीव निर्जीव वाला टॉपिक जो है वो भी आज आपको मैं कंप्लीट करवा दूंगा। तो चलिए साथियों शुरू कर लेते हैं बिना समय गवाए। बाकी के जितने भी सारे टॉपिक्स हैं साइंस के वो लगभग करवा दिए हैं मैंने, और आपको जो है REET 2021 new topic science new topics नाम से प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। और भी जो नए टॉपिक्स हैं वो भी उसी आपको प्लेलिस्ट में मिलेंगे, तो उस प्लेलिस्ट को आप लोग देख लीजिएगा, वहाँ पे आपको काफ़ी फ़ायदा हो जाएगा। और बहुत ही अच्छे प्रकार से घूर्णन गति को करेंगे। देखिए घूर्णन गति होती क्या है, जब कोई वस्तु अपने अक्ष के चारों ओर घूमती है तो वह गति घूर्णन गति कहलाती है, और जो अक्ष होगी जिसके चारों ओर घूम रही है उसको घूर्णन अक्ष बोलते हैं। अब देखिए साथियों, आप लोग एक चीज़ देख सकते हैं, घूर्णन अक्ष का मतलब क्या है। जैसे मान लीजिए जो एक प्रकार से आपका अपन देखें पंखा जो है, टेबल फैन हो या चाहे आपका सीलिंग फैन हो, मान लीजिए ये सीलिंग यानी छत आपकी, और इसके नीचे इस प्रकार से जो है वो पंखा जो है वो लगा हुआ है, ठीक है, पंखा लगा हुआ है। अब इस पंख ये पंखा जो है वो घूर्णन गति आपकी कर रहा है। ये पंखा कौन सी गति करेगा, आपकी घूर्णन गति करेगा। कैसे साथियों देखिए, ये जो यहाँ पे लगा हुआ है ये क्या है, इसकी अक्ष है, ये एक छड़ है, इसको अपन अक्ष बोलेंगे। ये कौन सी अक्ष है, ये घूर्णन अक्ष है साथियों। ये इसकी क्या है, घूर्णन अक्ष है। इस घूर्णन अक्ष के चारों तरफ जो वो पंखे की ये जो पंखुड़ियाँ हैं वो घूर्णन गति कर रही हैं, तो ये जो पंखे की गति है ये घूर्णन गति होगी, ठीक है। यानी कि एक अक्ष के चारों तरफ जो है घूर्णन अगर हो तो वो घूर्णन गति का एग्जाम्पल होगा, और एक बिंदु के चारों तरफ गति हो तो वो आपकी होगी वृत्तीय गति। जैसे सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की जो गति होती है वो आपकी वृत्तीय गति होगी, और पृथ्वी के चारों ओर जो चंद्रमा की गति है वो भी वृत्तीय गति आपकी होगी, ठीक है साथियों। आगे चलिए बात करते हैं, एक और एक डेफिनेशन है घूर्णन गति की। देखिए, यदि कोई पिंड या वस्तु या निकाय किसी स्थिर अक्ष के परितः इस प्रकार गति करता है कि उसके सभी कण वृत्तीय पथ पर चलते हैं, ताकि एक निश्चित समय अंतराल में प्रत्येक कण का कोणीय विस्थापन समान हो, तो उसकी गत, उस तो उस गति को जो है वो घूर्णन गति कहते हैं। इसका मतलब क्या, देखिए एक प्रकार से एक निश्चित अक्ष हो गई आपकी, इस अक्ष के चारों तरफ जो है एक कण जो है वो गति कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए साथियों, थोड़ा सा बड़ा चित्र बनाते हैं। ये मान लीजिए आप एक मतलब वर्ताकार पथ हो गया आपका, और ये एक इसकी अक्ष हो गई। ये क्या है, इसका अक्ष मान लिया अपन ने। इस अक्ष से मान लीजिए कोई कण जो है वो यहाँ पे है, और मान लिया मैंने ये जो कण है वो इस जगह है, ठीक है। अब ये थोड़ी देर बाद में टी वन समय के पश्चात ये जो कण है ये आपका यहाँ पे आपका इस जगह चला जाता है टी वन समय के पश्चात, और ये कोण बन जाता है थीटा। ये जो कण ए है जो ये कण जो है वो पहले ए स्थिति पर था, वो अब बी स्थिति पर चला गया है। तो ये ए स्थिति से बी स्थिति जाने में टी वन समय लेता है और ये जो कोण का विस्थापन होता है, कितने कोण सरक गया है, थीटा कोण से विस्थापन हो गया है, तो इसी थीटा को अपन क्या बोलेंगे, कोणीय विस्थापन साथियों अपन बोलते हैं। इसी थीटा को अपन क्या बोलेंगे, कोणीय विस्थापन बोलेंगे। तो यही होता है आपका कोणीय विस्थापन। मेरे हिसाब से आप समझ गए होंगे, बस इतना समझना काफ़ी है। कोणीय विस्थापन का जो मात्रक है साथियों वो होता है रेडियन। कोणीय विस्थापन का मात्रक क्या होगा, रेडियन होगा, और कोणीय विस्थापन को अपन थीटा से प्रदर्शित करते हैं। इसके अलावा एक और बात यहाँ पर आप लिख सकते हैं, मैंने लिखा नहीं है यहाँ पे, आप ये लिख सकते हैं कि जैसे घूर्णन जो गति होती है, घूर्णन गति में कोणीय विस्थापन जो वो समान होता है, इसलिए अपन बोल सकते हैं कि जो कोणीय वेग होगा, जो कोणीय वेग होगा वो भी क्या होगा आपका, समान होगा। कोण घूर्णन गति में कोणीय वेग भी समान होता है, ठीक है। तो ये भी आपको लिख लेना है साथियों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखें अपन तो उदाहरण देखते ही देखिए, छत के पंखे की गति जो है वो आपकी घूर्णन गति हुई, क्योंकि एक अक्ष के परितः घूमता है। टेबल फैन जो होता है उसमें भी देखिए साथियों पीछे ऐसी शाफ्ट होगी, उसके जो चारों तरफ वो पंखा घूमेगा, ठीक है। तो ये जो गति होगी ये भी कौन सी गति होगी आपकी, एक टेबल फैन की भी जो गति है वो गति भी आपकी घूर्णन गति ही होगी, ठीक है। इसके अलावा देखें चाक की गति, जो घड़े अपन बनाते हैं उसमें जो चाक की जो गति होती है उसमें चाक देखिए एक अक्ष के ऊपर टिका रहता है और इस अक्ष के चारों तरफ वो चाक घूमता है, तो ये जो गति हो जाएगी ये भी आपकी किस प्रकार की गति होगी, घूर्णन गति होगी। लट्टू की जो गति है, देखिए लट्टू जो वो इस प्रकार से एक एक बिंदु पर जो है वो लट्टू घूमता है ना, बिंदु एक निश्चित बिंदु के ऊपर जो वो लट्टू घूमता है, तो ये जो लट्टू की जो गति है ये वृत्ताकार गति भी होगी साथियों, बिंदु के ऊपर भी घूमता है और एक अक्ष के ऊपर भी ये घूमता है, पूरी इस अक्ष के ऊपर जो वो ये घूर्णन करता है एक प्रकार से यहाँ पे। हाँ, ये जो अक्ष होती है इस अक्ष के ऊपर के चारों तरफ भी ये घूर्णन गति करता है, तो ये चारों तरफ की जो गति हो जाएगी अक्ष के चारों तरफ की, इस कारण से ये घूर्णन गति का भी एग्जाम्पल है। और वृत्तीय गति में देखिए ये एक बिंदु के ऊपर भी घूम रहा है, तो ये वृत्तीय गति भी आपकी हो जाएगी, ठीक है। और इसके अलावा चक्की के पाटों के बीच की गति, जो चक्की होती है आपकी इस प्रकार से बीच में उनमें भी एक शाफ्ट लगी होती है, नीचे एक चाक आपका होता है, ऊपर भी एक चाक होता है, ठीक है। या चक्की में दो पार्ट होते हैं, नीचे पार्ट होगा और ऊपर भी पार्ट होगा, और बीच में इस प्रकार का एक जो है वो आपका क्या होगा, एक घूर्णन अक्ष होगा। तो इसके चारों तरफ ये दोनों घूर्णन करते हैं, जिस वजह से जो है चाकी के पार्टों की जो गति है, बीच की जो गति है, वो भी क्या कहलाती है आपकी घूर्णन गति का एग्जाम्पल होगा। उम्मीद है घूर्णन गति बड़े ही आसानी से आप समझ गए होंगे। आगे बात करते हैं अपन वृत्तीय गति की।
जब कोई वस्तु किसी बिंदु के चारों ओर वृत्ताकार पथ पर गति करती है तो वह वृत्तीय गति कहलाती है। उदाहरण के तौर पे डोरी से बंधे पत्थर की गति, मतलब एक लड़का जो है वो अपने हाथ में एक डोरी लिए हुए खड़ा है, ठीक है, अपने हाथ में क्या लिए हुए खड़ा है, एक डोरी लिए खड़ा, जिसके मतलब आगे क्या बांध रखा उसने, पत्थर बांध रखा है। अब इस पत्थर को वो क्या कर रहा है, इस प्रकार से घुमा रहा है। तो ये जो गति होगी साथियों, ये भी कौन सी गति होगी, वृत्ताकार गति होगी, क्योंकि ये बिंदु जो है ये कोई अक्ष नहीं है, ये एक हाथ जो उस जिस हाथ से पकड़ रखा जहाँ से वो एक बिंदु से पकड़ रखा है, तो ये बिंदु के चारों तरफ गति हो रही है, तो ये आपकी वृत्ताकार गति होगी। इसी प्रकार सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की जो गति होगी, भैया आपका सूर्य हो गया बीच में, और इस सूर्य के चारों ओर जो है पृथ्वी गति करेगी, तो ये केंद्र तो सूर्य को मान लिया और पृथ्वी इधर गति कर रही है, तो ये वृत्तीय गति होगी। पृथ्वी के चारों ओर की जो चंद्रमा की गति होगी, ये भी आपकी क्या कौन सी गति होगी साथियों, आपकी वृत्तीय गति का ही एग्जाम्पल होगा। ठीक है साथियों, तो उम्मीद है मेरे हिसाब से घूर्णन गति और वृत्तीय गति का जो भी सिस्टम है वो अच्छे से आपको समझ आ गया होगा, कहीं इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए अभी अपन सजीव और निर्जीव वाला जो नया टॉपिक ऐड हुआ वो कक्षा छः की पुस्तक में दे रखा है, बिल्कुल निश्चित तौर पे पूरा टॉपिक वहीं दिया हुआ है और उससे बाहर आपका कुछ आएगा नहीं। एक दो इसमें नई चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी, ज़रूर से ज़रूर इसको देखें और शेयर कीजिए। और अगर मैटर आपको पसंद आ रहा है निश्चित रूप से आपको चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए, क्योंकि सारा मैटर मैंने आपको यहाँ पे साइंस का कंप्लीट करवा दिया है ऑलरेडी। देखिए सबसे पहले अगर अपन बात करें तो सजीव जो है वो समस्त पादप, जंतु और सूक्ष्म जीव सजीव में आते हैं, जबकि निर्जीव में सजीवों के अलावा जो भी बच गए वो निर्जीव में आते हैं, यानी कि जो वृद्धि वगैरह नहीं कर सकते वो निर्जीव होते हैं। तो विषाणु जो है, वायरस जो वो सजीव और निर्जीव के बीच की योजक कड़ी है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है साथियों, इसको आपको जरूर से जरूर ध्यान में रखना है कि जो आपके वायरस विषाणु जो होते हैं वो सजीव और निर्जीव के बीच की योजक कड़ी कहलाते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यह स्वतंत्र अवस्था में निर्जीव पड़े रहते हैं तथा सजीवों के शरीर में प्रवेश करते ही क्या हो जाते हैं, वृद्धि करने शुरू कर देते हैं, गुणन करना प्रारंभ कर देते हैं। तो विषाणु वैसे प्रकृति में निर्जीव रूप में होते हैं, लेकिन एक प्रकार से जैसे किसी सजीव का शरीर इनको मिलता है यह वृद्धि या गुणन करना प्रारंभ कर देते हैं। इसके अलावा बात करें जगदीश चंद्र बोस ने पौधों की धीमी गति को वृद्धि को नापने के लिए एक अत्यंत संवेदी यंत्र बनाया जिसे केस्कोग्राफ कहा गया। याद रखिएगा साथियों, जीके का यहाँ से पॉइंट बन सकता है साइंस में जीके का, कि किसने जो केस्कोग्राफ का निर्माण किया या केस्कोग्राफ यंत्र किससे संबंधित है या जगदीश चंद्र बोस निम्न निम्नलिखित में से किससे संबंधित है। तो आप वहाँ पे अगर आपको पता है कि इन्होंने पौधों की वृद्धि को नापने के लिए जो है वो केस्कोग्राफ नामक यंत्र बनाया, तो आप आराम से इसको बता सकते हो, अदरवाइज आपको समस्या आएगी। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको नोट कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं सजीवों के लक्षण।
सजीव जो भोजन ग्रहण करते हैं निश्चित तौर पे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा पादप भोजन बनाते हैं तथा जंतु जो मुख्य रूप से पादपों पर भोजन के लिए निर्भर रहते हैं। सजीव जो वो वृद्धि करते हैं और सजीव यह सजीवों का अभिलाक्षणिक गुण भी है। आपको प्रश्न आ सकता है कि सजीवों का अभिलाक्षणिक गुण है वृद्धि करना, श्वसन करना, प्रजनन करना, या एक प्रकार से आपका अन्य कोई भी आ सकता है, भोजन करना आ सकता है। तो वहाँ पे वृद्धि करना जो है वो सजीवों का क्या होगा, अभिलाक्षणिक गुण होगा। ऑप्शन नंबर जो है आपका अभिलाक्षणिक गुण वाला आपका ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा। तो अभिलाक्षणिक गुण जो है वो कौन सा आपका वृद्धि करना जो है वो आपका अभिलाक्षणिक गुण रहेगा सजीवों में। इसके अलावा सजीव श्वसन करते हैं। सजीव में ऑक्सीजन द्वारा ग्लूकोज के विघटन से जैविक ऊर्जा निर्मुक्त होना श्वसन कहलाता है। इस क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। तो सजीव जो वो श्वसन भी करते हैं निश्चित तौर पे, और ये जो ग्लूकोज के विघटन की एक प्रकार से प्रक्रिया, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया अपन इसको बोलते हैं। आगे देखिए, सजीव स्वयं गति करते हैं। सजीव क्या करते हैं, स्वयं इसमें गति करते हैं। सजीव संवेदनशील होते हैं, जैसे छुई मुई का पौधा है उसको छूते ही उसकी पत्तियां जो सिकुड़ जाती हैं। तो सजीव जो संवेदनशील भी होते हैं। इसके अलावा सजीवों में उत्सर्जन क्रिया भी होती है, सजीवों में प्रजनन क्रिया होती है। सजीव अपने ही समान संतति उत्पन्न करते हैं। प्रजनन के दौरान जो है अपने ही समान संतति उप जो उत्पन्न करते हैं। सजीवों का निश्चित जीवन काल होता है। तो ये सारी चीज़ें कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इंपॉर्टेंट यही है एक तो कि सजीव वृद्धि करते हैं और ये इस, इनका अभिलाक्षणिक गुण है। सजीवों का अभिलाक्षणिक गुण क्या है, आपका वृद्धि करना। और दूसरा, जगदीश चंद्र बोस ने पौधों की धीमी गति को मापने के लिए एक यंत्र बनाया जिसको केस्कोग्राफ कहा गया, ये इंपॉर्टेंट है। और विषाणु एवं जो विषाणु जो है वो सजीव और निर्जीव के बीच की योजक कड़ी जो है वो कहलाता है। स्वतंत्र अवस्था में निर्जीव रहते हैं और जो है सजीवों के शरीर में प्रवेश करते ही वृद्धि करने लग जाते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट दो तीन है इसमें, सजीव और निर्जीव वाले में बस इतना ही इंपॉर्टेंट है इसमें। बाकी घूर्णन गति और आपको वर्तीय जो गति है <clears throat> सॉरी, वो मेरे हिसाब से आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। कोई भी प्रश्न आता है निश्चित तौर पे आप लोग गलत नहीं करोगे। और साथियों कार्य का जो टॉपिक है, अगला टॉपिक अपन कार्य का टॉपिक करेंगे। और कार्य का जो टॉपिक है साथियों निश्चित तौर पे आपको इस प्रकार से मैं करवाऊंगा कि कार्य के टॉपिक का कोई भी प्रश्न आ जाए आप लोगों का गलत नहीं होगा। बहुत ही शानदार तरीके से कल आपको कार्य का टॉपिक करवाया जाएगा। निश्चित रूप से आप आपको चैनल से जुड़ना चाहिए और बहुत ही शानदार मैटर जो है वो साइंस के लिए यहाँ अवेलेबल करवाया जाता है। निश्चित तौर पे आपको सफलता मिलेगी अगर आप लोग इसी प्रकार से मेहनत करते रहेंगे। मिलेंगे साथियों अपन अगले वीडियो में एक और शानदार टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।